Assalamulaikum guys, कैसे हैं आप उमीद करते हैं आप सब खहरियेत से होंगे खुश होंगे और हमेरी तवाय कि हमेशाँ रहते और मुस्कृत रहते और आज हम धेखने जा रहा है खान सर के वीडियो तो करते हैं वीडियो स्टार्ट और देखते रहा हैं जैहिन देखे बंगलादेस में अभी जो हालिया घटना हुई है और सेख हसीना को वापस भारत में सरण लेना पड़ा है कोई ऐसा नहीं है कि यह पहली बार सरण ली है और इससे बात एक समय था है जो बंगलादेस में लोट के गईती और सेख हसीना वापस बंगलादेस रहा है इसको जानने के लिए हम लोगों को आजादी के सब्सक्राइब से पीछे चलना पड़ेगा यह पश्चमी पाकिस्तान और पुरीवी पाकिस्तान एक ही थे यहां पर यह दोनों एक ही थे और इनके संसद भावन को निसमेल एसन मिली कहते हैं जिसमें 300 सीते हैं भाव सेख मुझी बुर रह्मान यह पूर्वी पाकिस्तान के रहने वाले थे और जुल्पएकार अली भुटो जो पर्श्चमी पाकिस्तान के थे चुनावा में जो होता है जुल पेकार अली भुडव्न हार जाते हैं इननके खियासी सीटे मिलती हैं जब कि भामाद के लिए 151 स पाकिस्तान पॉट पार्टी पार्टी हार जाती है जब कि थेख मुझीबु रामान की पार्टी आवामी लिग 167 वोट पाती है यह नी कावन से जादे पाती है चालीस परसेंट पा जाती है अब अईसे ही समझे कि मोदीजी को 36% मिला है बीज़ेटी को 36% और इने 40% कि बंगलादेश के लोगों में बहुत खुस थी इन बगलादेश नहीं तो पुरी पाकिस्तान कि हमारे एरिया का परधान मंतरी बनने जा रहा ह तो यह जो थे जिद्पेकार ली घुटो यह एक हम से मिल के इनको जेल में बढ़ित कर दिया का कि नहीं तुम बगाली है तुम लोग कर इसे परधान मंत्री बनेगा तो यह लोग नहीं के लोगों को बड़ी हीन नजर से देखते थे काला बोलते थे बंगाली बोलते थे उल् बंगलादेश पुरी पाकिस्तान अब पाकिस्तान का भाग नहीं रह सकता है हमें अपना अलग बंगलादेश बनाना पड़ेगा और इसके लिए एक लंबा आंदोलन छेर दिये हां पर जब यह आंदोलन छेरा गया तो यह जो खचरा है जुल भेकार ली घुटो इसने वह जन्रल टिक्का खान को जन्रल टिक्का खान जम बंगलादेश पहुचा उससमें पुरी पाकिस्तान था तो यहां पर आंदोलन कर रहे हैं लोगों पर इतना अप्या चार किया कि बंगलादेश में यानि उससमें का पुरी पाकिस्तान में इसने ऑपने संसर्च लाइट चल कि रेप करो ताकि इससे जो अगली बैच्चे पैदा होगी रेप के कारण तो वो पस्चनी पक्तान का दीपने उसमें जादे पाए जाएगा और वो लोग आजादी की मांग नहीं उठाएंगे यहाँ पर इस तरह का यह नीचादी था इस जनल में अपराग के बाद यहां प ने वहा के लोगों उसने एक अपनी अलग संगर्थन बनाए मुक्ति वाहिनी को भारत का खुला सपोट था और मुक्ति वाहिनी के लोग थे मुप बंगला देश के लोग थे माँ पहले पाकिस्तान में नहीं रहएंगे हमें अलग डेस चाहिए जब की यहाँ पे जश्व कर दो नहीं प्युक्पा क् Kerry रॉनसरे कि अर्टर टींध्य यहुंब का विए अशकल की सेबस्त करें ति इंडियान आर्मी सपोर्टर अन्तधाद मुक्ती वहीं हिनी जीत ह्दी और ये पस प किस institute बेसर्मों ने 93,000 फोज ने सरेंडर किया, दुनिया का इतिहास है कि 93,000 फोजों ने सरेंडर नहीं किया, अधियार जमीन पे फिक दिये लोग, अपना बेल्ट उल्ड उतार के, ऐसे सरेंडर करके, यहां नियाजी साथ सरेंडर कर रहे हैं आपड़, और यह बहुत आइकोनिक जियाउर रह्मान और सेख मुझीबूर रह्मान दोनों मिलके बंगलादेस के पततता में अंधोलग में अभागी जाता, लेकिन जियाउर रह्मान का कहना था कि हमारा इंतना नाम नहीं हुआ, जादे नाम इनका हुआ, रीजन के यह पोलिटीशियन थे, वो सेना के आदमी जलने वाले थे, लेकिन पाकिस्तान इनके पीछे पड़ा था और पाकिस्तान चाहता था इन्हें मरवा दिया जाए, और हुआ भी ऐसे ही आजादी के महज, 1972 में पाकिस्तान ने माननेता दिया बंगला तीन साल बाद, 15 अगस्त 1975 को, 15 अगस्त 1975 को सेख मुझीबूर रह्मा अपने घर में थे, उस समय आर्मी के कुछ लोग आएं, आर्मी वाले कुछ वर्दीधारी इनके घर में घुसे, और घर में घुसके गोलिया चलाने लगे, जब गोलिया चलाने लगे तो यहीं पर गोली मार दिया गया, इनी सेख मुझीबूर रह्मान को गोली मार दिया ग और यहां पर इन्हें इतनी बेरहमी से मारा गया और लास को ऐसे दफना आए गया था सोचिए पाकिस्तान वाले कितने निर्मम हत्यक है अरे भाई अगर किसी की जान ले भी लियो अब मर गया है तो अब मरने के बाद लास से क्या बत्तमीजी करना है एक गध्धा में जानवर की तरह लास दफना आए थे सब केवाद इनकी दो बेटिया बज गई थी सेख रहाना और सेख हसीना क्योंकि इनके हस्बें जर्मनी में थे उस समय तो यह जर्मनी में थी उस समय तो जर्मनी में थी तो पाकिस्तान की जो आईएसाई थे सब उनका करना था है 17 लोग को मार दिये इदूगों को और मार देते हैं नहीं तो यह दिक्कत करेंगे सब यह बात पता चल गई भारत को पता चल गई कि पाकिस्तान की ISI, सेख हसीना को जर्मनी में पारदा चाहते हैं, तो इंद्रा गांटी ने उन्हें भारत में एकायलब दे लिया, सरण दे लिया कि आप भारत में रही है, तब तक बंगला देश की स्तिती सहीं नहीं हो जाती है, तब अब जै तो इस दोको बहुत मुस्किल हो जाता क्यूंकि आई एसा इनके पीछे पड़ी हुए हुए हुआ क्या वहां पर 1975 में सेख मुझीबुरह्मान की हत्या हो जाती है तो शिभِ पूजिव रह्मान के साथे सेना पर लग रहे है जियाउल रह्मान जो ये कह रहे थे हमको credit नहीं इंदा अब इनके हाथ में सता आजाती है तो जीति बंगलादेस की जो सेना थी वो इनको भी नहीं देखना चाहती है लुकल अिए अधिया जीनी लगी और इनको मरवाने तो यहां इनकी भी हो गई करते हैं लाकुल शॉव देखी है। देखेज हो धी मेशनी है यही समय लगशनाला ऑक छानर को वांपते हैं आप बेन वहां कि अस्टाने में जुद वैस्क नषी होगा फंपने अपनेखिता की आपको कि पाटी को क्रती कुछ लड़ी और उसके बाद मुख्य भी पख्षी पाथी जो गई जिया उर्रहमान की विद्वा जो थी उनका नाम खालीदा जीया था अब देखे आरोप पत्यारोप का दौर कैसे चलू होता है कि मेरे पिता जी की हत्या इन लोगों ने कराया था अधिक इन दोनों वेगमों की लड़ाई में बंगला देश के लोग भीश रहे हैं यहाँ तो यह दोनों एक दूसरे पर आरोप पत्यारोप लगाती है लेकिन अब दोनों यहीं चुनाव में रहते हैं इनकी पार्टी की पार्टी का नाम हो जबा बंगला देश अवामी lig और इनकी पार्टी का चाउग्टा हो जाता है अब कि प्रतिबन लगा देती हैं लेकिन 1996 में 15 अगस्ट का दिन था जब इसे घतना को याद किया जा रहा था कि सेख हसीना जो थी एक दुख का मतलब दुख मना रही थी कि 15 अगस्ट 1975 को इनके पूरे परिवार को मार दिया गया था तो हर काल बंगला देती पंदरा अगस्ट के दिन सोग के तौर पर मनाया जाता है ये क्या की खालीदा जिया कि 15 अगस्ट को अपना जनम दिन का केक का इतना नीच हरकत करने की ज़रुवत इसे नहीं थी किसी के परिवार में 17 लोग को मार दिया गया है उस दिन आप जवजस्ट ही अतना बढ़्दे केक का दियेगा तो अचा बढ़्दे रहता तो केक आथी है इसका 15 अगस्ट को बढ़्दे नहीं है जवजस्ट ही करने के लिए जिस दिन के परिवार के 17 लोगों की अपना जनम दिन मानाने लगी इस वज़से इन दोनों की लड़ाईयां और गहड़ा आते गई आप और यहीं तो थो भी पक्षी नेता में रह गए लोग पाती में लड़ाई मतलब चुनाव में तो निस पच्छानवे से हैं 2001 तक से खासीना थी उसके बाद 2001 में जब चुना हुआ तो खालिदा जीए जीद गए 2001 से 2006 तक यह रही बट इन दोनों में गरवरी क्या है ना है घर में कईते दूब महिला लगती हैं इदेस में दूनों महिला लगती हैं इस पर आरोत लगा डिये चुनाव में यह द्ह जीए सब एक दूसरे प्यारोत लगाते हैं तो बंगया देस में कानून बना दिया गया कि जब चुनाव होगा तो उस समय एक केर टेकर राश्क्ति बनाए जाएगा और सारी सक्तियां उस राश्क्ति को दे जाएगी चुनाव के दौरान ताकि कि किसी के पास सक्ति ही नह और सब्सक्ति है तो केर टेकर राश्क्ति का कंसिप्त आया कि यहीं केटे किंग करें चुनाओ इन inaccurे मध्य मजर अच्छा से सब्सक्राइब कर दोनों को जेल डाल दिया बाद में सुप्रीम कोट का हस्ते चेप हुआ तो जेल से बाहर निकली और 2008 में सेख हसीना जीत गए 2008 से 13 तक जीती फिर 13 से 18 18 से 24 जीती बीच में कोरोना के वाई से फ़र डीले हुआ था अपनी में चुना हुआ फिर जीत गए यह चौत्री बार प्रधान मंत्री बन रही है सेख हसीना जिस वज़े से इन्हें डिक्टेटर कहा जाने लगा और यह चुनाव में हारने लगी खालीदा जीया यह कट्व पंती है पाकिस्तान के समर्थी ते दूसरा इनके उपार देढ़ पर काम करें लेकिन अगर आप उसे पूजी दे देजैगा तो उस पूजी के मदद से अपना होटल खोल लेगा तो इन्होंने यहीं चालू किया माइक्रो क्रेडिट चालू किया, थोड़े-थोड़े पैसे देने चालू किये, और इन्ही का कंसेप्ट आज पूरी दुनिया में लगता है, कि आज कल कोई भी कुछ पैसे देखे, मोबाइल EMI करा लेता है, वासी मसीन EMI करा लेता है, तो छोटा-छोटा-छोटा-चोटा जी दुकानों पर जाके आप EMI पर लेते आते होंगे, यह इन्ही का कंसेप्ट है, मौहमर जुनूस का कंसेप्ट है, आज कल तो वही हो गया है, सुचाल लईका सम EMI का आइफोन लेके चमका रहा है सम, अरे क्या जिनुक थे दिखाने का, तो यह वाला कंसेप्ट इनका था, लेकिन इन्होंने सोचा कि हम भी कुने चुनाव लड़ ले, तो 2007 में इन्होंने नागरिक सक्ति-पाथी बनाया, इन चुनाव हार गया, तो ब मरने वाले हो तो वापस निकाल लेना चीए, अपरी डुबाना चीए, तरपा तरपा के रखना चीए, तो सेख हसीना का इनके साथ भी विवाग चला था, अभी यहीं है कियर्टे का पर्णानमंत्री बंगलादेश का, लिए कि बंगलादेश में दो प्रमुग नदी देख जब यह दोनों मिल जाती है, इनकी सायूक धारा में एक मेहना के मिलती है, तो इनको सायूक दोनों की सायूक धारा को हम मेहना नदी कहते हैं, यह तो जोगरफी का टॉपिक है, अब दिखें, जब दोजब 24 में सेख हसीना चुनाओ जीती हैं, तो चुनाओ जीतने के बाद एक बहुत ही वेच्योड पर्भात मंतरी के तौर पर ये अपने देश का भला पुछते हुए भारत को भी लेके चलती है चाइना को भी रसिया से भी यानि बंगला देश तीनों को बैलेंस करके चल रहा था ना जादे रसिया चाइना इंडिया किसी को जादे फिवर नहीं कर है और ये बहुत मेजोरिटी से जीत किया थी तीन सो में से 225 सीट यानि एक तालीस परसेंट चुना जीत किया थी वो लेकिन एक रिजर्वेशन के वज़े से यहां बवाल हो गया रिजर्वेशन था कि 1971 की जो लड़ाई हुई थी स्वतंत कराने के लिए बंगला देश में अरक्षन कि व्यास्धा की थी बंगला देश में आरक्षण जाती धारम किनाती नहीं स्वतंता सेन लीयों को हैं तो 1972 में 30 पर सेंट आरक्षट अरु स्वतंता सेनानीयों कोεί जो स्वतंता सेननी है लेकिन 1972 के बाद 1997 में यह 30 % आरक्षा उन देभ बच्चों को भी दे दिया इनके पार्टी में जा दे थे तो फ्रीडम फाइटर के नाती पता को भी आरक्षण दिया गया यह और बंगला देश में होने लागए भाया आप सबको आरक्षण देते जाएंगे जो लड़ा उसको दिये ठीक है उसको बच्चा को दिये फिर बच्चा को दे रहे हैं यह ठी क्योंकि हमने सबनता की लाई लड़ी इसी साल 2024 में हाई कोट में का अगने की वापस तीस परसेंट तो भाईया इसमें सेख हजीना ने तो दिया नहीं था इसमें तो हाई कोट ने दिया था लेकिन लोग भलग गए सेख हजीना पर याद कि यही घटना हुई थी मनीपूर म जोगे सेख हजीन वरट ओड़ी लेकि यहां थाख की तॉछ बच्चों कि मृति हो गई यह स्टूडें बहुत बहुत तुछ बहुत बगावत लेडबें और इसमें इक बहुत बड़ी इटना वी जब पुली मोली चलाई तो कुछ बच्चों की मृत्ती हो गई पहीद हो गई कुछ बच्चे जिससे की युवा और भड़क जाए युवाओं को प्यारे से समझा सकते हैं धमकागे तो युवाओं को नहीं समझा सकते हैं इसी बीच जब आंदोलन चल रहा था तो मीर मत का एक नती था मीर मगदो था वह पानी पिलाता था सबको जो अंदोलन का देऊं पानी पानीपीला पानीपील तो इसी दौरा जब पुलिस गोली चला हुझा इनो तो उसको लगए अब भ Uskод और घंड़ला तूं जो में रहा था हुझा पोलिस घ्पुलील कर लिकीन किमें लॉतीयां। अब मार किये, आप वीडियो बन वाती है, तो ये लोग कहते हैं, आंदोलन मत कीजिए, लेकिन जब मारे रहेंगे तो पाता चल जाएगा, तो इन लोग कहते हैं, जरूर इन लोगों ने अरेष्ट किया है, तो बंगलादेश की पुलिस कहते हैं, पता नहीं कहां से वो वीड करण जरूर तो पुलिस के विडियो के ले बनाता तो पुलिस इन तीनों को छोड़ी, तो मीडिया वाले पुछे, आपने ऐसा वीडियो क्यों बनाया था, की आंदोलन मत कर दिया जाए, तो उन्हों ने अपना कप्ला हटा आती जो जखन दिखाया मार पीट का और रोरों के जब वीडियो बनाए तब पूरा उग्र हो गया बंगलादेश और कहें कि अब सीधा कूच करते हैं मार्च करते हैं कहां पर बंगलादेश में सेख हसीना के भवन पर सेख हसीना के दर्वाजे पर चलने लगी सेख हसीना ने हाई प्रोफाइल मीटिंग बुलाया जिसमें वकारूद जमा सेनापती भी उसी में उपलग दिखे महापत सेनापती के साथ ही इंटेलिजेंस हेड को थे वकारूद हसन थे और साथ ही वहाँ पर जो एनसे निशनल सिक्योर्टी एडवाईजर तारीक हसंद सिदीकी भी थे ये तीनों लोग मिलकर सिर्क हसीना को कहें कि हम धीर को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे हम लाखी नहीं चार्ज कर सकते गोली नही उसके आपी बची है वह खाला पचल है चला यह फीर कभी जाईएगा वापस तो 40 मिनत का समय दिया गया और सेना पती ने इन्हें वापस हलीकोप्तर से फिर जहाज में बैठा के भारत बेंगिया जब यह सेना पती बनने लाइक नहीं थे वाकारू जमा सेकेंड सीनियर थे आदेश छोड़ना पड़ा हेरिकॉप्टर से फिर जहाज में बैठी और जहाज में इनका सूपर हरकुलियस जहाज हिंडन एयरपोर्ट पर ले आके लैंड किया यहाँ पर इस बीच जो सेख हसीना का बंगला था गोनो भवन उसमें उगरवादी घुस गया थे सा आपको क जोकर जोचना चाहिए एक इंड्रा गांधी का समय था जब मुक्तिवाईठी को घुसा कर और हमारे सेन मानिक स सेना घुसा कर वहाँ पाकिस्तान की सरकार उजार दियें से बिचान कर दियें वहां का स्वतंत सरकार बना लिए और वहां अपनी पसंद का सरकार भी बैठा द मतलब अरे बैल तो राइकरों में अपना काबिलियते दिख रहा है यही चीज अगर इज्राइल में होता तो इस्टूडेंट लोग कभे गाइब हो जाते लो पते नहीं चलता यह तीनों इस्टूडेंट ने पता चलता यह उसको मार दिया हूँ उसको मार दिया दूसरे जग हमारी मुलाकात हुए थी कुछ दिन पहले इतने मतलब इतने बड़े पोस्ट पे जो तेरा चौदा लाक सेना को मतलब कंट्रोल कर रहा है हमारी मुलाकात हुए थी तो हम कहते कि सर हमको भी जाना था फोज में अगर हम रहते तो आपके अंडर कमांड हम कहीं डिवटी पे रहते हैं तो उन्होंने का नहीं आप पढ़ा रहे हैं अच्छे से पढ़ा रहे हैं जो मिडिल क्लास है गरीब है इन लोगों को आप पढ़ा रहे हैं बहुत अच्छा काम कर रहे हैं तो सोचिए भारत का एक सेना पती है जिनको इतनी ब्यस्तता के बावजूद इतना पता रहता है देश के बारे में यहाँ पर 13,14,14 लाग की फोज को यह लोग समाल रहे हैं और एक ही बंगलादेश का है इसके यहाँ इस सेना पती यतना लोगों को रोक नहीं पाया बता यह इतना भीर को नहीं रोक पाया अवही भारत के सेना को दे दीजगा तो कचुमर निकाल द इंटेलेक्शुल लोगों को रखा गया वकील, जज, साइन्टिस्ट हैं सब कुछ महिलाएं हैं अब वो लोग बंगलादेश को एक नए ढंग से चालू करेंगे लेकिन बंगलादेश में उपद्रव बहुत जादे हो गया है अब कहीं लोग का काना है कि अमेरिका का इसमे चुनाव अच्छा से नहीं हुआ है भाया अमेरिके में कौन माचुनाव अच्छा से हुआ था ट्रम्प तो खुदे आरफ लगा रहे थे उनको जबर जस्ती हराए गया यहां पर तो अमेरिका ने क्या कहा मतलब सेख हसीना का कहना था कि अमेरिका यहां सेंट मार्टीन नाराज हो जाएगा चाइना भी नाराज हो जाएगा इन दोनों को इस रसिया भी नाराज हो जाएगा तो मना कर दिया यहां पर यही आरोप लगाई थी अमेरिका की उपर अभी हाली में अमेरिका के डेलीगेट्स आय थे सब बंगलादेस में अब दिखें अमेरिका की इंटर्वेंशन है, बिदावट अमेरिका के इंटर्वेंशन ऐसा होई नहीं सकता है, यूएनों की बेसरमी देखिए, यूएनों क्या कह रहा है, कि परदर्शनकारियों पर लाठी चाहिए, यह इनका अधिकार है, अरे यह चोट्टे परदर्शनकारी, सेख हसीना का अंडर बढ़ जाएगा, अब कौन होख सकता है उसको बढ़ने से लिए, सरकार जो थी सेख हसीना की, वो न्यूट्रल सेकुलर सरकार थी, अब उस पर बढ़ जाएगा, अब सरकार इस पर कितना रोख सकती है, आपर दूसरे की गवर्मेंट है, और वहाँ पर सेख मुझीबुर र करती होगी, जब हम लोग बंगला देश को करते हैं, इतना समझते कि भाई तुम्हारा देश का राष्ट पिता है, उसको पूतला मत्फु को, तो हम लोग में भी यही होता है, तो रेडिकलाइज नहीं होना चाहिए, देश के लिए अच्छा बात नहीं है, अभी भारत को यही मोका है कि चिकन नेक जो 22 किलो मेटर है, चोहर के है अच्छा कर लोग, सबस्वरातों नहीं है, यह तो यह तो स्थेक हसीना वापस जाएंगी, तो हम लोग लोटा देंगे, और नहीं, तो लोग कबजे कर ले यह यह जाएंगे तो यही मोका है, बढ़िया से कबजी आ सभी तक नहीं दिया, बंगलादेश वाले हम लोग का बिजली दे दो, बिल दे दो, इतना फूंग दिया यहाँ पर, तो आप लोग को यह समझ में आया होगा, और अब बिल्कुल यार, काफी इंटरस्टिंग खांसर ने ना, एक्स्प्लें किया है, क्योंकि हमने सब के दे जनरल बेचा था ना, यार, तिक्का खान, वो यार बहुत ही ना, एक जालम बंदा था, जितना कोई बोल सकता है ना, वो उससे भी जादा वो जालम था, जिसने तीस लाख लोगों को मरवाद किया, और चार लाख अरतों के साथ अगर ऐसा करवाया है, तो फिर उससे लोगों के जहां पर एक उसने इतने लोगों के साथ इतनी जाती की या, तो आपके एक युगा है, उनको एक थोड़ी बहुत एक देखा जाए, तो उन्होंने तो इतना निकल नहीं था, लेकिन उस वकत भी एक भारत ने ना, एक बहुत ज्याता एल्प की थी, बहुत क्या कम्प्लीटली जो एक आथ था ना, वो एक भारत कही था, जिन्होंने एक मुक्तिबानी को एक ट्रेनिंग दी और फिर उसको बीच में एक कुदाया के आप आगे हों, मतलब जब वो आगे हुए हैं तो फीचे से अपना फूल एक आथ रखा और एक इतनी बड़ी वार मतलब जितनी भी एक सेना थी ना, पाकिस्तान की उसको वाँ सरंडर करना पड़ा, उनकी एक हैल्प की वज़ा से, लेकिन वो सारे क्रैसीज को अगर देखते हुए अब के एक सेन को देखा जाना सामने, तो ठीक है, एक हिस्ट्री तो ऐसी है, यह जो भी बताएं, वो जैस लाक लोगों को मारा थाब मुस्की तरफ जाएंगे, तो काफी ज्यादा ना, एक इसके अंदर और भी गहरी एक चीज़ें हमारे सामने आती है, यह बाकि सही बात है, एक शेक सीना भाई, अभी भी एक इंडिया में है, और एक यह इंडिया का बहुत एक स्ट्रॉंग मेसे हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तानी साता कुस्स में शांबल होगा, ठीक है, कुछ ना, कुछ है, इनका किरदार एक जरूर उसमें होगा, लेकिन अब बात देखो ना, एक बहुत इंडिस्टिंग है कि भारत अभी भी शेक सीना उनके पास है, और आगे जो भी एक मुलक के मुलक थे, इसमें वो ओपनली अब खुल कर सामने आ रहे हैं, तो अभी एक कोई चांस नहीं के मतलब के शेक हसीना एक बंगला देश में आये, लेकिन है, इस से ये भी थाबत नहीं होता कि वो एक फुली एक आर गी है, क्योंकि अब जब एक इतना बड़ा एक मुलक की स्पोर्ट है ना उसको, तो इसमें जरूर कुछ ना कुछ होगा, लेकिन है, एक जो एक शेख मुझीबो रमान के साथ हुआ था और उनकी जो फैमिली के साथ हुआ था, हाँ तक एक छोटे बच्चे भी नहीं एक बखशे गए, तो ये एक बहुत बड़ी एक जख जो भी थोड़ा सा एक आपको आगे से आखे निकालें, उसकी मतल के आप ने उनको एक छोड़ने ही नहीं है, उनका एक फैमिली ताक के एक बंदे को आपने उनका नामों निशान ही खतम कर देना है, तो अभी ताक भी एक प्लीसी नोंने अपनाई हुई है, लेकिन हाँ त ताक जो एक मसला रहा है ना बंदेश के अंदर वो नाम बियान करने माला है, क्योंकि उसमें एक पाकिस्तान की एक इन्वाल्मेंट रही है ना, एक माहमलाद को खराब करने में, खासकर जो एक रजाकार है, जिसका कोई बंदा आज का लेक जिकर भी नहीं करता, जिनोंने म खत्रा था जो एक बंगला देश का डी एन अ था, क्योंकि उनकी अंदर एक अजाती की एक जनून था या मतलब वो एक इनको चैलेंग करते थे जिस तरह है कि इन्होंने एक लेंगवेज एक उनकी उपर अडॉप करने की कोईशिकी लेकर नहीं कि नहीं इस चीज़ को माने कोई इस तरह कार के एक इन्होंने हर तरीके से उनको कवर करने की कोईशिकी लेकर नहीं है कि वो एक इतना धुलम सैने के बावजूद एक इंडिया की तरफ से जब उनको हैल्प मिली वो काम बजगा जो एक जीत तो गया थे लेकिन उनको एक अलादा मुलक बनाना पड़ा सिर्फ वो दो जो एक बेहने एक अलादा थी इस वज़जा से वो मतलब एक बाच गई लेकिन इंडिया ने वहाँ पे भी वही स्पोर्ट किया उसको एक वहाँ पे बुला के बाद में एक जिस तरह वो मतलब एक अलैक्शन में वह इन्नुही लेकिन यह जो दूसरी साइड कि देखा जाये तो उसको वही एक काफी जो एना वह एक ग्रोव मिलता है कि वह मतलब एक और तरह से यह मतलब एक जो आना वह ज्यादा एक मुलक परास्त है लेकिन असल स्टोरी का भई आप खान सारसे पता चला किया एक अच्छे तरीके से एक्स्प्लेइन किया आगे जो बंगला देश से लेकिन अटाब एक मतलु के शेक सीना ने सब को मतलु के एक दबा कर रखा है लेकिन अगा जो भी इसके पीचे उते थे थे ना एक साशों के उन्हों काफी ट्राइए अब देखो ना सालों बासाल एक बीच गया है मतलब के दोजर्दास से एक वो भी जो वो भी एक एलेक्शन आ रहा हुआ था लेकिन इतनी साइश उटने के बावजूद भी इतना अरसा उन्हें दबाई हैं लेकिन इस तफ़ा एक ना एक स्ट्रॉंग थी क्योंकि इस तफ़ा उन्होंने एक जो एक स्टूड अंडियूं का असरा लिया जो एक जांग पॉपुल के जांग रही थी उसको एक किनोंने मतलकि उबराया तो इस चीज़ का ना काफी किसारा उसकार डाल जाल बिल्कुल तो उमीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगी अगर पसंद आए वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मिलते नहीं वीडियो को साथ अब तक के लिए अलाफेज़